सर्च इंडिया कहानी से सच्चाई तब जैसा की नाम से ही जाहिर है जरूरत मंद लोगों को बुनियादी स्थर पर मदद करके उनके चेहरे पर खुशी लाना हैपी फेसे ज्वडोदरा की स्थापना श्री पियूश खरे ने 10 मई 2015 को अपने स्कूल के दोस्तों के साथ की थी अमिरुकदिन दाबोई वाला, गुल्शन रागानी, शहजार शेक, म्रगा दबे, निलोफर, चालियार वाला, अविनाश शर्मा, इस्थूती गायकवार, अंके सकसेरिया इसे सफल बनाने वाले शुरुवाती सदस्यों में से कुछ हैं अब इस संसा के सदस्यों के संख्या करीब 460 हो चुकी है संसा पर पियुश खरे ने अपने दोस्तों के साथ शुरुवात की थी दिवाली पर पठाकों और मिठाईयों उन तक पहुचाना जिनके लिए दिवाली का दिन भी आम दिन जैसा ही होता है चन चैरों की मुस्कान के साथ ही ये कारवा आगे बढ़ता ही गया और अपने आदर्श वाक्य मानवता की सेवा इश्वर की सेवा है को चरितार्थ करते हुए आज ये संसा बहुत सारे कारेक्रम चला रहा है जिसमें से कुछ है नूट्रिशन इसके अंतरगत वंचत बच्चों को प्रतिक सोंवार को गर्म दूद मोहिया कराया जाता है मेडिकल एड में मेडिकल केंप आयोजित करके नूट्रिशन किट, मेडिसन, फॉर्स्ट एट उपलगत कराया चाते हैं एजुकेशन के अंतरगत हर साल 500 बच्चों को शिक्षित करने का लक्ष रखा गया है इस हैतु दो शिक्षा केंदर शिरू हो चुके हैं जिसमें 150 बच्चे पढ़ रहे हैं जो जुग्गी जोपड़ी और सड़क किनारे रहते हैं सेलिब्रेशन में जनम दिन और अन्य विशिश दिनों का खाना स्टेशनरी आदी वित्रित कर मनाया जाता है वंचित बच्चों के लिए मुजिकल कॉंसर्ट आयोजित किये जा रहे हैं ब्लड डोनेशन, क्लॉट डोनेशन जैसे इवेंट्स पूरे साल चलते रहते हैं कोरोना काल में भी संसा द्वारा अनेको लोगों के लिए प्लाजमा डोनर की विवस्ता की गई होम कॉरेंटाय लोगों को भोजन पहुचाया गया वंचित लोगों तक राशन पहुचाने की वेवस्ता की गई संसा पर प्यूश खरेजी के नेतत्व में अनेको तरह से इसके सदसे जरुतमन लोगों के चेहरे पर मुस्कान लाने की कोशिश में लगाता लगे हुए हैं अगर आपको हमारी द्वाला दे गई हुए जानकारी पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक और शेर करें और इस चैनल को सब्सक्राइब करें धन्यवाद